जब भी हमें Pani Puri, दही पूरी, मसाला पूरी ऐसा कुछ खाने का मन होता है तो हम ज़्यादातर इसे बाहर ही खाना प्रेफर करते हैं, क्योंकि इसके पूरियों को घर पे बनाना हमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत का काम लगता है। साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी भी होता है, लेकिन हम बहुत ही कम मेहनत में अपने घर पे भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आज मैं आप सबको ये Pani Puri के पेलेट्स को सही तरीके से fry करना सिखाने वाली हूँ, क्योंकि अगर इसे हम सही तरीके से fry नहीं करते हैं तो ये फूलता ही नहीं है, या फिर अगर इनके फूल भी गया तो ये हार्ड हो जाता है। तो आज इसे हम परफेक्ट तरीके से पूरे टिप्स और ट्रिक के साथ fry करेंगे, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इसे हम fry करने हैं। और ये प्योर वेजिटेरियन है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इसे हम fry करना स्टार्ट करते हैं। तो हमें तेल को अच्छे से गर्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अभी तेल एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें हम एक पेलेट्स डालकर देखेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी ऊपर आ चुका है। तो जैसे ही ऊपर आने लगे तो इस पर हम गर्म तेल इस तरीके से डालेंगे ताकि ये बहुत ही आसानी से ऊपर भी अच्छे से फूल जाए। और ये फूल कर अपने आप ही दूसरी तरफ ही पलट जाता है, आपको पलटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो हम जल्दी जल्दी इस तरीके से गर्म तेल इसके ऊपर डालते जाएंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए। और इसे सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस इसे सिकने में कुछ सेकेंड ही लगते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है, तो इसे हम तुरंत निकाल कर रख लेंगे। और ध्यान रखें कि पूरियों को fry करने वक्त फ्लेम हमेशा हाई रखें और एक बार में इसमें हम चार से पाँच ही पूरियाँ डालेंगे ताकि इसे हैंडल करने में हमें आसानी हो, क्योंकि जैसे ही ये ऊपर आने लगता है तो इसका कलर बहुत ही जल्दी चेंज होना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप ज़्यादा पूरियाँ इसमें डाल देंगे तो आप निकालते निकालते एकदम जल सा जाएगा। इसकी वजह से आप इसे थोड़ा थोड़ा करके ही fry करें। पूरियों को fry करते करते बाद में अगर आपको ऐसा लगे कि तेल का टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा हाई हो चुका है, ये ज़्यादा जल्दी डार्क हो जा रहे हैं, तो उस केस में फ्लेम को आप लो कर दें और थोड़ी देर के लिए आप फ्लेम को लो ही रहने दें। और जब तेल का टेम्परेचर थोड़ा सा फिर से डाउन हो जाए तो फिर से आप इसी तरीके से सारी पूरियों को तल कर निकाल लें, क्योंकि इन केस अगर तेल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा भी हाई हो जाता है तो उस केस में भी पूरियाँ अच्छे से नहीं फूलती हैं। इनके जो साइज़ है वो एकदम छोटे छोटे से रह जाते हैं, साथ ही साथ वो एकदम हार्ड सा हो जाता है। इसकी वजह से तेल के टेम्परेचर का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी पूरियाँ एकदम अच्छे से फूल रही हैं। तो बस इसी तरीके से हम सारी पूरियों को fry करके निकाल लेंगे। आप इन पूरियों से Pani Puri, दही पूरी, मसाला पूरी, बटाटा पूरी, आपको जो भी पसंद हो वो बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें बनाना बहुत ही आसान है। और दही पूरी की रेसिपी मैंने आप सभी के साथ पहले शेयर की है, अगर आपने नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसके लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो सेम प्रोसेस से मैंने यहाँ पे कुछ पूरियों को fry करके रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं ये सारी पूरियाँ काफ़ी अच्छे से fry हुए हैं। तो बस इसी तरीके से हम सभी पूरियों को fry करके रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी आज की ये वीडियो आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और।